करोडो कारेकरता देश भर में और दुनिया में डॉक्टर शामा पुरशाद मुखर जी का जन दिन जन जैनती मना रहे हैं हम सबको बालूम है कि 6 जुलाई 1901 को महान राष्ट्रभक्त, महान देशभक्त, सांस्कृतिक राष्ट्रबाद के उद्ध्योतक और महान शिक्षाविद स्वर्गिय शामा पुरशाद मुखर जी का जन जैन 6 जुलाई 1901 को हुआ था उनकी तीक्षण बुद्धी और एक महान शिक्षाविद का परिचे इस बात से मिलता है कि 33 वरश की आयू में ही वो कलकत्ता विश्योविदाले के कुलपती बन गए थी अट दी एज अफ 33 वी बिकेम दी वाइस चांसलर अफ कलकता इनवर्स्टी इन दोस देज तो आप समझ सकते हैं कि उनकी शिक्षा, प्रकरग्यान, उनकी विद्धता, सारी दुनिया उसका लोहा मानती थी हम यह भी जानते हैं कि 1929 में वो पहली वार बंगाल की विदान सभा में उन्होंने प्रवेश किया था और 1930 में वैचारिक मतभेद को ध्यान में रखते हुए उन्होंने इस्तीफा दे दिया और तत्पशाद वो फिर से शिक्षा के काम में लगे 1940-1941 में वो 41-42 में वो फजलूल हक के कैबिनेट में वित मंत्री बंगाल के बने और उन्होंने बंगाल की बहुत सेवा की सबसे मात्तुपूर्ण बात ये है कि उस समय की चर्चा में बंगाल सारे का सारा भारत से और पंजाब सारे का सारा भारत से निकलने की बात हो रही थी लेकिन उन्होंने यह लड़ाई लड़कर के जो आज बंगाल का हम सुरूप देख रहे हैं यह शामा प्रशाद मुकर्जी की देन है कि उन्होंने उस समय इस विशे को रखा और फिर वो पश्चिम मंगाल के नाम से जाना गया साथी साथ वह नहरू के जवारलाल नहरू के कैबिनेट के पहले सदस्य थी वह इंडस्ट्रीज मिनिस्टर बने उन्होंने उद्योग की नीती रखी और साथी साथ उन्होंने खादी ग्राम उद्योग की भी स्थापना की एक महान विचारक एक महान शिक्षाविद ने बह वो औद्यों की नीती थे उसके माध्यम से भारत को मजबूती प्रदान करने का प्रयास किया लेकिन नहरू जी से विचारों से अलग हो करके उन्होंने इस्तीफा दे दिया और वो उन्होंने भारतिय जनसंग की स्थापना की और भारतिय जनसंग की स्थापना का कारण ये थ कि नहरू जी की तुष्टी करन की नीची अपीजमेंट की नीची से वो दुखी भी थे चिंटित भी थे व्यथित भी थे और उन्होंने कहा कि नहरू जी जो आप धारा 370 लगा रहे हैं ये देश के लिए गातक है और उन्होंने नारा दिया एक देश में दो निशान दो वि बिना पर्मिट के उन दिनों पर्मिट पर जाना पड़ता था जम्मु कश्मी ने उन्होंने सत्याग्रा किया उन्होंने कहा कि मैं बिना पर्मिट के जाओंगा ये भारत की धरती है यहां किसी के भी पर्मिट करहने की ज़रूत नहीं है और उन्होंने एक देश में दो नि नगर के जेल में 23 जून की प्रातर उनका निधन हुआ रहस्में तरीके से निधन हुआ उनकी माता जी ने एक लंबी चित्थी जवानलाल नहरू जी को लिखी कि इसकी इंक्वाइरी होनी चाहिए कॉंग्रेस जाने नहरू जी जाने कि उन्होंने क्यों यह इंक्वाइरी नहीं कराई और रहस्में तरीके से हम लोगों ने अपने प्रिया नेता श्यामा प्रशाद मुकर्जी जी को खो दिया लेकिन भारतिय जनसंग और भारतिय जनता पार्टी ने उनकी यात्रा को सफल बनाने के लिए सालों साल लगे रहे और मुझे खुशी है कि आदर्निय प्रधान मंत्री जी के नितृत्त में और अमिश्या जी की रन्निती ने धारा 370 को धारा शाही कर दिया और आज एक देश में एक विधान एक प्रधान एक समविधान लागू हो गया और धारा 370 समात हो गया यह शामा प्रशाद बुखरजी जी को सची स्रधान जली है आज जब हम उनको याद करते हैं उनकी जन जैनती पर तो भारतिये जनता पार्टी के कारे करता करोड़ों कारे करता 23 मई से लेकर 6 जून के बीच में विरिक्षार ओपन सामाजिक कारे अस्पतालों में जाना गरीब लोगों की चिंता करना जुगी जोपियों की चिंता करना उनकी लोगों की चिंता करना और सामाजिक कारे को आगे बढ़ाना ये काम हम लोग लेते हैं और आज के दिन करोडों कारेकरता इस काम में जुटे हैं मैं उनको सादुवाद भी देता हूँ और डॉक्टर शामा प्रशाद मुकरजी जी के लिए सची श्रधांजली एक भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता के रूप में यही है कि हम अपना जीवन इस देश के लिए मज जीवन से प्रेणना ने ऐसा में ज़रूर कवेड़ी जहां हुए परदार करजी वो कस्मीर है